Welcome friends, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों आज हम अपने इस प्रेजेंटेशन में आसियन नेशंस और आज के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कवर करेंगे, कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और साथ ही में एफपीआई और एफडीआई क्या होता है इसको डिस्कस करेंगे। तो बिना देरी करते हुए हम शुरू करते हैं हमारा आसियन प्रेजेंटेशन। दोस्तों सबसे पहले देखते हैं हम आसियन नेशन। आप जानते हैं दोस्तों हम आसियन नेशन कवर कर रहे हैं। आज जो है हमारे लास्ट कंट्री है आसियन नेशन की, वियतनाम। चलिए, आसियन नेशन यानी association of South East Asian nation, 10 member का ग्रुप है, 2 ऑब्जर्वर नेशन है। जकार्ता इंडोनेशिया में सेक्रेटरिएट है। Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam ऐसी कंट्रीज हैं। और 2 ऑब्जर्वर नेशन है पापुआ न्यू गिनी और तिमोर लेस्ते। तो ये है दोस्तों आसियन नेशन। आज की हमारी कंट्री है वियतनाम। वियतनाम की कैपिटल है हैनोई और जो यहाँ की करेंसी है वो डोंग है। बड़ा इंटरेस्टिंग नेम है डोंग। प्राइम मिनिस्टर जो है यहाँ के हैं न्यूगेन जुआन पुच, बड़ा नाम है, आप पढ़ लीजिएगा। और यहाँ की जो नेशनल लैंग्वेज है वो है वियतनामीज। तो ये थी दोस्तों आज की हमारी आसियन नेशनल कंट्री। अब देखते हैं दोस्तों करंट अफेयर। दोस्तों सानिया मिर्जा ने जो है इंडिया का पहला maiden federation cup heart award जीता है और ये एशियन ओशियाना कैटेगरी में इन्हें मिला है। इसमें $2000 जो है, यूएस डॉलर जो है इसकी प्राइस मनी है। और अभी सानिया मिर्जा ने काफ़ी समय बाद इंडिया टीम में रिटर्न करा है टेनिस की, तो उनके खेलते ही ऐसा पहली बार हुआ है कि इंडिया ने 2016 के बाद जो है फेडरेशन कप के प्लेऑफ में जगह बनाई है। तो ये बहुत बहुत सालों बाद हुआ है और सानिया मिर्जा के आने के बाद ऐसा हुआ है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। अभी दोस्तों इंदु शेखर चतुर्वेदी को मिनिस्ट्री ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी का चार्ज मिला है और ये जो है 1987 बैच के आईएएस अधिकारी हैं और झारखंड कैडर के हैं। वो दोस्तों आनंद कुमार जी की जगह लेंगे जो कि secretary of ministry of culture बने हैं। तो दो अपॉइंटमेंट हुए हैं, इंदु शेखर जी का और आनंद कुमार जी का। आगे दोस्तों देखते हैं जो फाइनेंशियल ईयर 20 और 21 के लिए दोस्तों जो रेंट है, जो लीज रेंट होता है स्पेशल इकोनॉमिक जोन में बढ़ेगा नहीं इस फाइनेंशियल ईयर 20-21 में, ऐसा ministry of commerce and industry ने कहा है। दोस्तों अगर आप जानते ही होंगे कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन यानी SEZ जो होते हैं वो ऐसे रीजन होते हैं जहाँ पे आपको जो कंट्री के जितने भी इकोनॉमिक लॉज होते हैं वो इन जगहों पे काफ़ी फ्रीडम वाले होते हैं। स्पेशल इकोनॉमिक जोन में काफ़ी छूटें मिलती हैं, काफ़ी आप यहाँ पे फ्री होते हैं अपना काम करने के लिए। ये स्पेशली जो है इकोनॉमी को फेवर करने के लिए जगह है जहाँ पे कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो हैं, इंडस्ट्री सेटअप करना, ऐसे काम जो हैं आसानी से किए जा सकते हैं अदर कंट्री में इन जोन के अलावा। तो यहाँ पे जो है जो रेंट है जो होता है वो इस बार नहीं बढ़ाया जाएगा इस फाइनेंशियल ईयर के लिए। चलिए अगली न्यूज़ है दोस्तों, अभी अफ्रीकन स्वाइन फीवर के कारण आसाम में तकरीबन 13,000 पिग्स की जो है डेथ हो गई है। आसाम की कैपिटल आप जानते हैं दोस्तों डिस्पुर है। गवर्नर यहाँ के जगदीश मुखी हैं और चीफ मिनिस्टर जो हैं सर्बानंद सोनोवाल हैं। 11 मई को दोस्तों मंडे को यानी नेशनल टेक्नोलॉजी डे है और इस दिन दोस्तों ये जो है 11 मई 1999 से मनाया जा रहा है और ये 29वां नेशनल टेक्नोलॉजी डे है। इस दिन दोस्तों साइंटिस्ट हैं और जो इंडिया में टेक्निकल अचीवमेंट्स जो हुए हैं उसको सेलिब्रेट करने के लिए जो है ये डे मनाया जाता है और 1999 से मनाया जा रहा है। और 11 मई 1998 के दिन दोस्तों जो है सेकंड पोखरण टेस्ट जो है सक्सेसफुल हुआ था राजस्थान के पोखरण में, जहाँ पे शक्तिवन न्यूक्लियर मिसाइल का जो है परीक्षण किया गया था। तो ये इस हिसाब से ये डे काफ़ी इंपॉर्टेंट है इंडियन हिस्ट्री में। एक तो यहाँ पोखरण टेस्ट इस दिन हुआ था और ये उसके बाद अगले ही साल से जो है ये है नेशनल टेक्नोलॉजी डे के तौर पे मनाया जाने लगा था। दोस्तों NIV Pune ने एक एंटीबॉडी टेस्टिंग किट डेवलप करी जिसका नाम जो है उन्होंने एलिसा रखा है, यानी enzyme link immuno absorbent assay. Basically दोस्तों ये इंडिया की खुद की डेवलप की गई एंटीबॉडी टेस्टिंग किट है और ये अगर देख ये रैपिड एंटीबॉडी टेस्टिंग किट है जो कि ब्लड में से जो है एंटीबॉडी डिटेक्ट कर लेती है, जो कि कोविड-19 के इन्फेक्शन को बचाने में हेल्प करती है। दोस्तों अभी इंडिया से दोस्तों जो इंडिया से 88 नर्सेस को जो है जो आईसीयू स्पेशलिस्ट हैं उन्हें जो है वो दुबई भेजा गया है ताकि कोविड-19 के बैटल के लिए कोविड-19 के बैटल में दुबई की मदद की जा सके। दुबई दोस्तों UAE की लार्जेस्ट सिटी भी है।
अगली न्यूज़ दोस्तों, दीपा मलिक जो है उन्होंने अपना रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है। ये इंडिया की पहली वुमन है जिन्होंने पैरा ओलंपिक गेम्स में सिल्वर मेडल जीता है। मतलब कोई भी मेडल जीता है पहली बार किसी वुमेन ने, वो है दीपा मलिक। 2016 के समर ओलंपिक में उन्होंने शॉटपुट में ये जीता था। ये F53 category में खेलती हैं पैरा ओलंपिक की, और ये करंटली वर्ल्ड नंबर 1 भी हैं F53 category की। इन्होंने दोस्तों F53 54 javelin event में भी भाग ले चुका है इंडिया के तरफ से। तो मतलब दो इवेंट इन्होंने, दो इवेंट में जो है पार्ट ले चुकी हैं, एक शॉटपुट जिसमें वर्ल्ड चैंपियन रही है और उससे पहले जेवलिन इवेंट में भी ये पार्टिसिपेट कर चुकी हैं। और दोस्तों इन्हें 2012 में 42 इयर्स की एज में अर्जुन अवार्ड भी मिल चुका है और उन्हें 2017 में पद्मश्री अवार्ड भी मिला है। और उनका दोस्तों एक एशियन रिकॉर्ड भी है पैरा गेम्स में, जो उन्होंने 2018 में अचीव करा था कि वो इंडिया की ऐसी पहली वुमेन है जिन्हें 3 सक्सेसिव पैरा एशियन गेम्स में मेडल मिले हैं, 2010, 2014 और 2018। तो बहुत बड़ी प्लेयर है, पैरा ओलंपिक प्लेयर, बहुत बड़ी, बहुत बड़ी ही प्लेयर है मैं तो बोलूँगा, और जिन्होंने आज रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है अपना। चलिए अगला दोस्तों, जो डिफेंस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है DRDO ने, कि जो हैदराबाद बेस्ड DRDO है, जो वहाँ सेंटर है, उनने दोस्तों एक अल्ट्रा वॉलेट सैनिटाइजर बनाया है रिसर्च सेंटर इमिरेट के साथ मिलके। बेसिकली दोस्तों ये जो है इसका नाम उन्होंने रखा है ध्रुव्स, यानी defence research ultra violet sanitiser. ये दोस्तों जो है एक तरह का ये एक चैम्बर टाइप का है जिसमें कि mobile phones, iPad, laptops, currency note, चालान, पासबुक, पेपर, एनवलप को जो है with the help of ultraviolet rays जो है उसको सैनिटाइज किया जाएगा। ऐसे ही दोस्तों अगर याद हो तो आप नैनोसेफ करके एक IIT Delhi का भी स्टार्टअप है जिसने एक UV blaster करके भी सैनिटाइजेशन टावर बनाया था। सेम दोनों के काम जो है लगभग सिमिलर है। तो UV blaster और ये DRDO का ध्रुव्स, defence research ultraviolet sanitiser. अगली न्यूज दोस्तों, जो इंडियन नेवल शिप है केसरी, उसको दोस्तों ये जितनी भी मेडिकल असिस्टेंस टीम है के साथ और मेडिकल इक्विपमेंट और मेडिसिन के साथ जो है वो भेजा गया है मालदीव्स, मॉरिशियस, मेडागास्कर, कोमोरोस और सेशल जैसी कंट्रियों में जो है कोविड-19 से असिस्ट करने के लिए जो है ये मेडिसिन आइटम्स, फूड आइटम्स हैं इसमें। तो इंडिया ने एक तरह की हेल्प करी है इन कंट्रीज की। तो जो है कौन सा शिप गया है, केसरी शिप जो है वो गया है। दोस्तों अगली न्यूज़ है, Indian Council of Medical Research और हैदराबाद की एक कंपनी है भारत बायोटेक, इनने मिलकर दोस्तों ये प्रयास करेंगे कि इंडिजिनियसली डेवलप वैक्सीन, मतलब इंडिया डेवलप वैक्सीन जो है कि कोविड-19 की आप बना सकें। तो ICMR और ये भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड है जो कि हैदराबाद बेस्ड कंपनी है, तो ये दोनों मिलके जो है इंडिया की ये इंडिजीनियस वैक्सीन बनाएगी कोविड-19 के लिए। दोस्तों आयुर्वेदिक मेडिसिन का जो है ट्रायल शुरू हो गया है कोविड-19 पेशेंट पे चंडीगढ़ में। दोस्तों एक क्वेश्चन आता है मन में भाई कि ये FPI क्या है। अभी दोस्तों आप जानते हैं कि चाइना जो है अलग अलग कंपनीज, अलग अलग कंट्रीज में जो अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। तो अभी इंडिया ने जो है इस टाइप के जो चाइना इन्वेस्टमेंट छोटे छोटे कर रहा है उसको कंट्रोल करने के लिए, कर्व करने के लिए कुछ पॉलिसीज लेके आई है। तो अभी जो इंडिया पॉलिसी लेके आने वाली है वो FPI में लेके आने वाली है। तो दोस्तों FPI क्या होता है अपन डिस्कस करते हैं। FPI दोस्तों एक कॉमन तरीका है किसी दूसरी कंट्री की इकोनॉमी में इन्वेस्ट करना। बेसिकली आप सिक्योरिटीज और अदर फाइनेंशियल एसेट जो हैं, जो अदर कंट्रीज की हैं, उसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, पर इससे आप उसके डायरेक्ट ओनर नहीं बन जाते हैं। ये चीज है, आप इन्वेस्ट कर सकते हैं सिक्योरिटीज में और फाइनेंशियल एसेट्स में, पर आप उसके डायरेक्ट ओनर नहीं बनते हैं। ये है FPI में। FPI में दोस्तों आप एक्टिवली जो है एक्टिवली आप मैनेज नहीं कर पाते इन्वेस्टमेंट और कंपनी जो इन्वेस्ट जो है अपने इन्वेस्टमेंट को, आपके पास कोई डायरेक्ट कंट्रोल नहीं रहता है बिजनेस पे। इन कॉन्ट्रास्ट अगर अपन देखें FDI की, तो FDI में दोस्तों इन्वेस्ट करते हैं और फॉरेन कंट्री में, पर आपके पास जो अपने इन्वेस्टमेंट का पूरा कंट्रोल भी रहता है। तो ये बेसिकली अंतर है FPI में और FDI में। दोनों ही मेथड दोस्तों हैं कि आप अदर कंट्रीज में जाके इन्वेस्ट करें, पर FPI में आपके पास कंट्रोल नहीं रहता है अपने इन्वेस्टमेंट पे, डायरेक्ट कोई कंट्रोल नहीं होता। FDI में ये होता है। चलिए दोस्तों कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए नाकुला पास अभी आप देखते हैं जहाँ पे इंडिया और जो चाइना की जो आर्मी से उनमें एक थोड़ा झड़प हो गई। तो नाकुला पास कहाँ आता है? सिंपल सा आंसर है दोस्तों, सिक्किम में आता है। अभी दोस्तों रविन्द्रनाथ टैगोर की 159th birth anniversary पे किस कंट्री ने जो है एक रोड जो है रविन्द्रनाथ टैगोर के नाम पे रखी है? तो इजराइल में टेल अवीव भी एक जगह है जहाँ पे जो एक रोड है रविन्द्रनाथ टैगोर के नाम पे रखी है।
तो दोस्तों ये था हमारा आसिया प्रेजेंटेशन, जिसमें हमने आसियान नेशंस, कुछ Important क्वेश्चंस, FPI, FDI और Current Affairs को डिस्कस करा। मुझे उम्मीद है कि आपको ये हमारा सेशन अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों ये सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए, कुछ सुझावों के लिए कमेंट ज़रूर करिए और आप देखते रहना quick current affair चैनल, जहाँ पे हर करंट अफेयर क्विकली मिलेगा आपको। Thank you very much दोस्तों।